धर्म के रास्ते में तो व्यक्ति को जाना ही चाहिए और धर्म के रास्ते में जाने के लिए सबसे पहले व्यक्ति को सत्य के रास्ते पे जाना पड़ेगा। आपके दर्शकों से और जो भी हमको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको यही कहना चाहेंगे कि सभी जो है भगवान के प्रति, भगवान को, भगवान की जो सत्यता है उस पर विश्वास करें।
अपन देखा था news72 और आज हमारे साथ विशेष चर्चा पंडित हिमांशु कृष्ण शास्त्री जी, सीधा हम उनसे बात करेंगे। पंडित जी, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल news72 में। आज का समय पंडित जी भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ युवा वर्ग हो या हम स्टूडेंट की बात करें, काफ़ी भागते हुए लोग जा रहे हैं उस तरफ। अगर हम उन्हें मोटिवेट करते हैं तो कौन सा रास्ता होगा जो उन्हें सही की तरफ ले जाएगा?
देखिए, धर्म के रास्ते में तो व्यक्ति को जाना ही चाहिए और धर्म के रास्ते में जाने के लिए सबसे पहले व्यक्ति को सत्य के रास्ते पे जाना पड़ेगा। आपके दर्शकों से और जो भी हमको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको यही कहना चाहेंगे कि सभी जो है भगवान के प्रति, भगवान को, भगवान की जो सत्यता है उस पर विश्वास करें और अपने जो कार्य है वह तो करना ही चाहिए, साथ साथ में भगवान की भक्ति भी होनी चाहिए।
पंडित जी बहुत ही अच्छा कथा करते हैं, आप भागवत कथा करते हैं और भी कथा पुराण करते हैं, तो आप अपने व्यक्तिगत जीवन के बारे में थोड़ा बताइए कि कैसे आप भागवत कथा पाठ करने लगे, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी, मैं अभी तो यही रायपुर में ही निवास है, चौबे कॉलोनी में, और हमारा निज निवास जो हमारा गांव है पैतृक, वह है लवन के पास मुंडा नाम का गांव है, बलौदा बाजार ज़िले में पड़ता है। हम वहाँ सत्रह अठारह वर्ष तक वहीं रहे हैं। उसके बाद में फिर भगवान की इच्छा और प्रभु की कृपा से यहाँ रायपुर आना हुआ। यहाँ रायपुर में हम महाविद्यालय से संस्कृत की शिक्षा लिए, फिर वृंदावन जा कर के भगवान की कथा को और भगवान के जो स्तुति है और साथ साथ में ही भगवान के जो गुणगान है उसके बारे में कहना और सुनना प्रारंभ किए। देखिए, धर्म परिवर्तन जो ज़बरदस्ती किसी से कराया जा रहा है, किसी को लालच दे करके या किसी को डरा धमका करके, वह गलत है। और व्यक्ति जो है अगर दूसरे धर्म में चला गया है, हमारे सनातन धर्म है और यह बहुत ही प्राचीन धर्म है, लगभग लगभग हमारे सनातन वैदिक हिंदू संस्कृति और हिंदू धर्म को लगभग लगभग दो अरब वर्ष हो रहा है। तो जो पहले किसी के डर से या किसी के भय से चले गए हैं दूसरे धर्म में अज्ञानवश, अगर वो हमारे पुनः वापस अपने धर्म में लौटते हैं तो बहुत अच्छी बात है, स्वागत है उनका। और बाकी तो जो धर्म है, अधर्म के द्वारा किसी को प्रताड़ित करके अपने धर्म में लाते हैं, वो गलत है।
पंडित जी, अभी गुढ़ियारी काफ़ी पावन भूमि हो गई अगर हम कथा की बात करें। अभी कुछ दिन पहले प्रदीप मिश्रा जी की शिव महापुराण की कथा हुई थी, उसके बाद बागेश्वर धाम सरकार भी पहुँचे थे। इस बार फिर वसंत विहार में कथा प्रारंभ हो रही है, आपके द्वारा भागवत कथा का पाठ करेंगे, उसके बारे में थोड़ा बताइए किस तरह कार्यक्रम।
जी, यह श्रीमद् भागवत कथा है और श्रीमद् भागवत कथा जो है भगवान कृष्ण की लीलाओं पर आधारित है। भगवान जब अवतार लेते हैं, पृथ्वी पर आते हैं, तो क्यों लेते हैं? क्योंकि जब अधर्म बढ़ता है तो उस अधर्म को नष्ट करने के लिए भगवान जो है अवतार लेते हैं और अवतार लेकर के अधर्म को नष्ट करके धर्म की स्थापना करते हैं। तो हम भी भगवान श्री कृष्ण के उन पावन गाथाओं को गाते हैं, उनकी कथा को सुनाते हैं और लोग भक्ति में जुड़े, ज्ञान मार्ग में आए और अपने संस्कृति में, अपनी सभ्यता में रहे, यही बस कामना है।
शास्त्री जी, आज के युवाओं के लिए क्या संदेश रहेगा? मीडिया के माध्यम से आप क्या संदेश देना चाहेंगे युवा वर्ग के लिए?
आज की यह युवा है जो बहुत ही पढ़ी लिखी हुई है, समझदार हैं, धीरे धीरे अपने धर्म के प्रति उनका आसक्ति हो रहा है, आएँगे सभी और धर्म के प्रति जागरूक हो रहे हैं तो निश्चित है कि उनको सत्संग मिलेगा। सत्संग से उनका, अगर सत्संग का एक वाक्य भी उनको ग्रहण कर लिए तो उनका जीवन परिवर्तन होगा।
हमारे साथ भागवत कथा पाठ करते हैं हिमांशु कृष्ण शास्त्री जी। व्यक्तिगत जीवन पर बात हुई और आज के युवा को वर्ग को लेकर भी उन्होंने बहुत सारी बातें बताई। तो आप लोग जुड़े रहिए news72 में। मैं सौरभ नायक, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।